इंडियन गवर्नमेंट अपने ट्रेडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए अपनी जीडीपी का 3.3 परसेंट खर्च करने वाली है, जिससे कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बेनिफिट होगा wires and cable, fan, switches और स्विच गियर बनाने वाली कंपनियों को। तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं तीन वायर एंड केबल बनाने वाली कंपनियों को डिफरेंट पैरामीटर पे, और ये कंपैरिजन होने वाला है हमारा Polycab, KEI और Finolex Cables के बीच में। दोस्तों, इस वीडियो का सजेशन हमारे एक व्यूअर मिस्टर मोनू नागर जी ने दिया था। तो सबसे पहले हम देखते हैं इन तीनों कंपनियों का रेवेन्यू सोर्स क्या है। तो देखिए, Polycab को वायर्स एंड केबल से 89% का रेवेन्यू मिलता है, वहीं एफ एम ई जी से इन्हें 8% और अदर से इन्हें 3% का रेवेन्यू मिलता है। इसके बाद KEI को एच टी केबल से 16.7%, एल टी केबल से 40.4%, एच डब्ल्यू यानी कि हाउस होल्ड वायर से इन्हें 30.9%, एस एस वायर से 3.2, ई पी से 6.2% और वह अदर से इन्हें 2.6% का रिवेन्यू मिलता है। इसके बाद फिनोलेक्स केबल को इलेक्ट्रिक वायर एंड केबल से 82%, वहीं कम्युनिकेशन केबल से 14% और इलेक्ट्रिक कंज्यूमर प्रोडक्ट से इन्हें 4% का रिवेन्यू मिलता है। अब हम देखते हैं इन तीनों कंपनियों के पास ऑर्गेनाइज्ड वायर इंडस्ट्री के अंदर कितना कितना market share है। Polycab के पास 22 से 24% का market share है, वहीं KEI के पास अभी 7% का market share है और फिनोलेक्स के पास भी अभी 22% का शेयर्स है। अब हम इन तीनों कंपनियों को डिफरेंट पैरामीटर पर कंपेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इन तीनों कंपनियों की मार्केट कैप कितनी है और इनके पिछले 12 महीने की सेल्स कितनी रही है। Polycab की मार्केट कैप है इकहत्तर हजार छह सौ चवालीस करोड़ रुपए, KEI की मार्केट कैप है बाईस हजार एक सौ चालीस करोड़ रुपए और वही फिनोलेक्स की मार्केट कैप है इस समय पे सोलह हजार दो सौ सतासी करोड़ रुपए। अब हम देखते हैं इन कंपनियों की पिछले 12 महीने की सेल्स कितनी रही है। तो Polycab की सेल्स है लगभग पंद्रह हजार दो सौ इकसठ करोड़ रुपए, KEI की रही है सात हजार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए और फिनोलेक्स की रही है चार हजार छह सौ सत्तर करोड़ रुपए। अब हम देखते हैं कि अगर आपको इन कंपनियों में एक एक रुपया कमाना हो अगर, तो आपको इन कंपनियों को एडवांस में कितने पैसे देने होंगे। तो Polycab का प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसमें 49.4, KEI का है 44.7 और फिनोलेक्स केबल का है 30.2। तो हम यहाँ पे Polycab को देंगे 1 पॉइंट, KEI को देंगे 2 और वहीं पे फिनोलेक्स को देंगे 3 पॉइंट। अब हम देखते हैं ईवी बाई ईबिटा। अब देखिए ये रेशियो जितना कम होगा उतना अच्छा माना जाता है। तो ईवी बाई ईबिटा Polycab का 31.8, KEI के अंदर है 28.7 और फिनोलेक्स के अंदर 21.8। तो यहाँ पे देखिए Polycab को फिर से मिलते हैं 1 पॉइंट, KEI को मिलते हैं 2 और फिनोलेक्स को मिलते हैं 3 पॉइंट। अब हम देखते हैं इन कंपनियों का शेयर का भाव अपनी बुक वैल्यू के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे इसमें चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए प्राइस टू बुक वैल्यू इसमें 10.81 टाइम्स है Polycab की और वही KEI के अंदर 8.55 टाइम्स और फिनोलेक्स की है 4.39 टाइम्स। तो हम पॉइंट देंगे Polycab को 1, KEI को 2 और फिनोलेक्स को मिलते हैं 3 पॉइंट। अब हम देखते हैं इन कंपनियों का शेयर का भाव अपने सेल्स के मुकाबले कितना ऊपर या नीचे इस समय चल रहा है। तो ये भी रेशियो देखिए जितना कम उतना अच्छा माना जाएगा। तो प्राइस टू सेल्स 4.69 टाइम्स है Polycab के अंदर, KEI के अंदर है 3.11 टाइम्स और फिनोलेक्स के अंदर है फोर नाइन टाइम्स। पॉइंट मिलते हैं Polycab को एक, के आई को मिलते हैं तीन, क्योंकि उसका इसमें सबसे कम है, और वही फिनोलेक्स को मिलते हैं अभी दो पॉइंट। तो अब हम देखते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो। अब मान लीजिए इन कंपनियों के पास अगर खुद का एक रुपया है तो उस एक रुपये के सामने इन कंपनियों पे कितने पैसे का कर्ज है। अब ये रेशियो देखिए हर हाल में एक से नीचे रहना चाहिए और अगर ये रेशियो जीरो होगा तो सबसे अच्छा माना जाएगा। तो डेट टू इक्विटी रेशियो 0.02 है Polycab के अंदर, के आई के अंदर 0.06 और फिनोलेक्स पूरी तरह से एक डेट फ्री कंपनी है। तो मैंने यहाँ पे देखिए इन तीनों ही कंपनियों को तीन तीन पॉइंट दिए हैं क्योंकि ये इन तीनों में ही काफ़ी अच्छा है। अब हम देखते हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। मान लीजिए कल कोई कंपनी कोई लोन लेती है तो अब उस लोन का जो ब्याज होगा कौन सी कंपनी अच्छे ढंग से दे पाएगी। अब यहाँ पे देखिए एक नंबर निकल के आता है, अगर वो नंबर जितना बड़ा होगा उतना ही अच्छा माना जाएगा। तो Polycab के अंदर 26.5, के आई के अंदर है 20.3 और वही फिनोलेक्स के अंदर है 505.73। इन तीनों कंपनियों में सबसे अच्छा है फिनोलेक्स का। तो हम यहाँ पे पॉइंट देंगे Polycab को दो, के आई को मिलता है एक और फिनोलेक्स को इस बार फिर से मिले तीन पॉइंट। अब हम देखते हैं करंट रेशियो, यानी कि मान लीजिए इन कंपनियों को अपना कोई लोन चुकाना है एक साल के अंदर, तो क्या ये कंपनियां दे सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए एक रेशियो निकल के आता है जो कि एक से ऊपर और तीन से नीचे रहना चाहिए ये हर हाल में। अगर तीन से ऊपर होगा तो उसका मतलब कि कंपनी अपने करंट एसेट्स को ढंग से यूज ही नहीं कर पा रही है, तो वो भी एक नेगेटिव फैक्टर माना जाता है। तो करंट रेशियो Polycab के अंदर है 2.12 और के आई के अंदर 2.83 और फिनोलेक्स के अंदर है 10.03। तो यहाँ पे देखिए Polycab और के आई के अंदर अच्छा है। अब देखिए सबसे अच्छा वैसे तो देखिए करंट रेशो फिनोलेक्स का है, लेकिन वो अपने करंट एसेट्स को इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहा है, तो वो भी फिर वेस्टेज है। तो मैंने यहाँ पे Polycab को दिए हैं तीन पॉइंट, के आई को दिए हैं तीन पॉइंट, क्योंकि दोनों का अच्छा है, और वहीं पे फिनोलेक्स को मैंने इस बार दिया है एक पॉइंट। अब हम देखते हैं क्विक रेशियो। मान लीजिए इन कंपनियों को अपना कोई लोन चुकाना है एक से दो महीने के अंदर, तो क्या ये कंपनियां दे सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए एक रेशियो निकल के आता है जो कि हर हाल में एक से ऊपर होना चाहिए और ये एक से जितना बड़ा होगा उतना ही अच्छा माना जाएगा। तो क्विक रेशियो Polycab के अंदर है 1.51 टाइम्स, के आई के अंदर है 1.84 और फिनोलेक्स का है 7.93। तो पॉइंट देंगे Polycab को एक, के आई को दो और फिनोलेक्स को मिलते हैं इस बार तीन पॉइंट। अब हम देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि इन कंपनियों के अंदर जिन शेयर होल्डर ने अपना पैसा लगाया था, अब ये कंपनी अपने शेयर होल्डर को पैसा कितना वापस दे रही है। तो रिटर्न ऑन इक्विटी Polycab का 20%, के आई के अंदर 20.2% और फिनोलेक्स का है 14.4%। तो मैंने यहाँ पे पॉइंट दिए हैं, Polycab को भी तीन दिया है और के आई को भी मैंने तीन ही पॉइंट दिया है, क्योंकि दोनों का ही ऑलमोस्ट सेम है।
वही फिनोलेक्स को मैंने यहाँ पे दिया एक पॉइंट। अब इसके बाद हम चेक करते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, यानी कि ये कंपनियां अब देखिए इन्होंने कोई प्लांट लगाया, कोई अपनी फैक्ट्री लगाई है, तो वहां से ये कंपनियां कितना रिटर्न जनरेट कर पाती हैं। तो return on capital employed Polycab का है 27.1, KI के अंदर है 25.8 और फिनोलेक्स का है 18.5%। तो हमने पॉइंट दिया है Polycab को मिले तीन, KI को मिलते हैं दो और फिनोलेक्स को मिलता है एक पॉइंट। अब हम चेक करते हैं डिविडेंड यील्ड। मान लीजिए आपके पास ये तीनों ही कंपनियों के शेयर्स हैं, तो आपको किस कंपनी में सबसे अधिक डिविडेंड मिलेगा। तो Polycab की डिविडेंड यील्ड है point four two percent, KI के अंदर पॉइंट वन टू परसेंट और फिनोलेक्स की है पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट, यानी कि सबसे अच्छा डिविडेंड आपको मिलेगा फिनोलेक्स के अंदर। तो यहाँ पे मैंने Polycab और फिनोलेक्स को दिए तीन तीन पॉइंट और KI को मैंने दिए दो पॉइंट। अब हम चेक करते हैं इन कंपनियों का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 13.6% है Polycab के अंदर, KI के अंदर 10.2% और फिनोलेक्स के अंदर 11.3%। तो Polycab को मिलते हैं तीन, KI को मिला एक और फिनोलेक्स को मिले दो पॉइंट। अब हम चेक करते हैं इन कंपनियों का लेटेस्ट कॉर्पोरेट एक्शन की क्या इन कंपनियों ने अपना कोई बोनस डिविडेंड या फिर कोई स्प्लिट अनाउंस किया है हाल फिलहाल में। तो देखिए Polycab और KI ने अभी तक कुछ भी ऐसा अनाउंस नहीं किया है। केवल फिनोलेक्स के अंदर आपको सात रुपये का डिविडेंड मिलने वाला है बाईस सितंबर को। अब हम चेक करते हैं कि इन कंपनियों के अंदर प्रमोटर का स्टेक कितना है और एफ I D H का स्टेक कितना है। तो प्रमोटर का स्टेक Polycab के अंदर है लगभग 65.99% और KI के अंदर 37.1% और Finolex Cables के अंदर है 35.92%। एफ I D H का स्टेक Polycab के अंदर है 19.41%, KI के अंदर है 47.22 और फिनोलेक्स के अंदर 26.82%। अब हम चेक करते हैं कि कितनी म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने इन तीनों कंपनियों को अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाया है। तो Polycab को लिया है कुछ 25 म्यूचुअल फंड कंपनियों ने और वहीं KI और फिनोलेक्स दोनों को ही 19-19 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाया हुआ है। अब हम चेक करते हैं कि कहीं इन कंपनियों के प्रमोटर ने अपने शेयर गिरवी रख के मार्केट से कोई पैसा तो नहीं उठाया है। तो देखिए इन तीनों ही कंपनियों के अंदर प्लेजिंग जीरो जीरो परसेंट है, तो मैंने तीनों को ही तीन तीन पॉइंट दिए हैं यहाँ पे। अब हम चेक करते हैं, मान लीजिए आपने इन तीनों कंपनियों के अंदर ठीक आज से पाँच साल पहले एक लाख रुपए लगा दिया और उसको छोड़ दिया, तो आज उसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी होती। तो Polycab के अंदर आज आपके बनते कुछ सात लाख उनतालीस हज़ार रुपये, वहीं KI के अंदर आपके बनते कुछ छः लाख रुपये और फिनोलेक्स के अंदर आपके केवल एक लाख नवासी हज़ार रुपये बनते। अब हम चेक करते हैं हमारा फाइनल स्कोर। तो Polycab को टोटल पॉइंट मिले हैं अभी तक 28 पॉइंट्स, वहीं KI को मिले 29 और फिनोलेक्स को मिले हैं 31 पॉइंट्स। अब हम इन तीनों कंपनियों का एक बार चार्ट में भी नजर डाल लेते हैं कि वहां पर इनके भी कैसी पोजीशन है। Polycab का वीकली चार्ट है, यानी कि एक हफ्ते के अंदर क्या हुआ है।
ये कैंडल हमें वो सब बता रही है। तो यहाँ पे देखिए क्लियरली हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि Polycab के अंदर काफ़ी दिनों से एक इसमें अप ट्रेंड बना हुआ है। तो दोस्तों ये अप ट्रेंड में देखिए ये स्टॉक लगभग चार से पाँच गुना हो चुका है। तो यहाँ पर थोड़ी सी अभी अगर आप एंट्री लेते हो तो आप इसमें कहीं फंस सकते हो। तो इसमें अगर आपको ले एंट्री लेनी भी है तो थोड़ा आपको इसको नीचे आने का वेट करना चाहिए। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं KEI Industries के चार्ट पे। तो देखिए जब से इस स्टॉक ने 2021 के अंदर अपना एक ब्रेकआउट दिया है तो देखिए वहाँ से ये स्टॉक लगभग चार गुना हो चुका है, यानी कि ये स्टॉक देखिए कुछ 640 के आसपास था 2021 के अंदर और लगभग दो साल के अंदर स्टॉक चार गुना हो चुका है। तो यहाँ पर भी अगर आप कोई एंट्री लेते हो तो आप इसमें फंस सकते हो। अब देखिए जो सेम चीज़ KEI Industries ने कुछ 2021 के अंदर की थी वही सेम चीज़ आपको फिनोलेक्स में भी देखने को मिलने वाली है। इस स्टॉक ने देखिए लगभग अपना 2018 के बाद इस साल यानी कि कुछ फरवरी 2023 में अपना फ्रेश ब्रेकआउट दिया था और वहां से ये स्टॉक अभी डबल हो चुका है। अब दोस्तों क्या ये KEI Industries की तरह यहाँ से तीन से चार गुना भी हो सकता है, उसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। तो अगर आपको ये स्टॉक अभी कुछ 750-800 की रेंज में मिलता है तो आप इसको खरीद के चल सकते हो। लेकिन दोस्तों सबसे ज़रूरी है इन तीनों ही कंपनियों के बिजनेस को समझना। अगर आप इन तीनों कंपनियों के बिजनेस को समझ लेते हो तो आपको अपना एक डिसीजन बनाने में आसानी होगी। तो दोस्तों आज की कंपैरिजन वीडियो आपको कैसे लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इन तीनों कंपनियों में से आपके पास कौन सी कंपनी है तो वो भी आप मुझे ज़रूर बता के जाए। तो दोस्तों अब मैं आपका दोस्त मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।